नमस्कार, आप देख रहे हैं News Aapka। आज मैं आपको एक ऐसी रिपोर्ट दिखाने वाला हूं जिसे देख आपके होश उड़ जाएंगे। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कैसे कोई सरकार या प्रशासन अपनी आंखों को बंद करके आदिवासियों को अंधेरे में जिंदगी गुजारने पर मजबूर करते हैं। कैसे नक्सल प्रभावित इलाकों के गांव में सरकारी योजना फेल हो जाते हैं। आपको बता दूं कि काफी लंबे समय से झारखंड का पश्चिम सिंहभूम जिला नक्सलियों का गढ़ बना हुआ है। करोड़ों रुपए के इनामी नक्सली पश्चिम सिंहभूम के घने जंगलों में मौजूद हैं और पिछले कई सालों से सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच खूनी संघर्ष भी जारी है। और इसी खूनी खेल में सबसे ज्यादा आम ग्रामीणों को जान गंवानी भी पड़ी है, चाहे मुखबिरी के आरोप में हत्या हो या फिर आईईडी की चपेट में आने से मौत। हर बार नुकसान ग्रामीणों को उठाना पड़ रहा है। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि नक्सल प्रभावित इलाकों का जनजीवन काफी दयनीय स्थिति में है। सैकड़ों गांव में आज भी मूलभूत सुविधाएं नहीं पहुंच पाई है। आपको बता दूं कि पश्चिम सिंहभूम के नक्सलवाद इलाके में भारत सरकार के द्वारा गांव में विद्युतीकरण के लिए दीनदयाल ग्राम ज्योति योजना के तहत सोलर पैनल लगाए गए थे, जिसमें सबसे ज्यादा अत्यंत नक्सल प्रभावित प्रखंड टोंटो, गोइलकेरा, सोनुआ, बंदगांव, नोआमुंडी, मनोहरपुर के सैकड़ों गांवों में चार साल पहले तक सोलर प्लांट लगाए गए थे। कुछ दिनों तक उन इलाकों में ग्रामीणों को बिजली भी मिल रही थी, मगर आज उन नक्सल प्रभावित इलाकों के गांव के सारे सोलर प्लांट खराब हो चुके हैं, जिससे ग्रामीणों को आज भी अंधेरे में जीवन गुजारना पड़ रहा है। आज आपको मैं उन तमाम गांवों की पूरी लिस्ट बताने वाला हूं जहां आज कई सालों से सोलर प्लांट खराब पड़े हैं। सबसे पहले नंबर पे है पटातारोप गांव, जहां पर कुल 125 परिवार रहते हैं। सोलर प्लांट खराब होने की वजह से यहां के लोग अंधेरे में रहने को मजबूर हैं। पटातारोप गांव की बात करूं तो यह एक साल पहले तक वही नक्सल प्रभावित इलाका है जहां तक सुरक्षा बल के जवान भी काफी मुश्किल से पहुंच पाते थे। हर जगह कच्चे रास्तों में आईईडी बम बिछा दिया गया था और प्रेस नोट के माध्यम से माओवादियों ने कहा था कि सुरक्षा बल के जवान पटातारोप पहुंचकर सरजमबुरु तुम्बाहाका पहुंचने की कोशिश में लगे हुए थे। उसके लिए बाकायदा पटातारोप में सुरक्षा बलों ने फॉरवर्ड ऑपरेटिंग बेस कैंप बनाया, फिर वहां से सुबह शाम गोले बम दागे जाते थे। यानी पटातारोप एक काफी ज्यादा खतरनाक नक्सल प्रभावित इलाका था और यह इलाका काफी लंबे समय से अंधेरे में डूबा हुआ है। सोलर प्लांट खराब होने की वजह से यहाँ के लोग अंधेरे में जीने को मजबूर हैं। इससे आगे है सरजमबुरु और तुम्बाहाका। सरजमबुरु में 20 परिवार रहते हैं, तुम्बाहाका में 60 आदिवासी परिवार रहते हैं और ये भी अंधेरे में रहने को मजबूर हैं। ये वही इलाका है जहां पर करोड़ों इनामी नक्सली रहा करते थे। काफी अंदरूनी इलाका होने के कारण माओवादियों ने इस इलाके को अपना मुख्यालय काफी लंबे समय से बनाकर रखा था। जमीन को खोदकर बंकर बनाकर नक्सली वहां पर रहा करते थे। काफी लंबे खूनी संघर्ष के बाद सुरक्षा बल के जवानों ने तुम्बाहाका में अपना बेस कैंप बनाने में जो है वो सफल हुए, मगर उससे पहले इन इलाकों में कई जवानों को अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी।
कई ग्रामीणों की मौत आईडी बम की चपेट में आने से इन इलाकों में हो चुकी है। आपको बता दें कि इस इलाके के सारे युवाओं ने माओवादी संगठन ज्वाइन कर लिया था। कई आत्मसमर्पण भी किया तो कई आज भी पार्टी से जुड़कर कार्य कर रहे हैं। ऐसे खतरनाक इलाके में कई सालों से खराब पड़े सोलर प्लांट की वजह से आज भी लोग अंधेरे में जीने को मजबूर हैं। चलिए आपको उन तमाम नक्सल प्रभावित गांवों के बारे में बताता हूं जहां की सोलर प्लांट कई सालों से खराब हैं और आज तक ना उसकी रिपेयरिंग हो रही है, ना ही कोई देखरेख हो रही है। मसूरी बुरू में 110 परिवार हैं, अंधेरे में जी रहे हैं। पोखरी बुरू में 128 परिवार, बांकी में 170 परिवार, बोरे में 325 परिवार, संगाजाटा में 270 परिवार अंधेरे में जी रहे हैं। सोवा में 120, पाटुंग में 115, कोयल सुनता में 113, कदल सोकवा में 140 परिवार, राजाबसा में बयासी परिवार और जिरजोर में 115 परिवार अंधेरे में रहने को मजबूर है। ये लंबी लिस्ट जो है वो काफ़ी लंबी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस वक्त नक्सलियों का पूरा इलाके में आगमन था उस वक्त सोलर प्लांट लगाए गए थे। उस वक्त कोई भी रोक टोक नक्सलियों के तरफ से इस प्लांट को लगाने के लिए नहीं की गई। सभी गांव में जो है उस वक्त बल्ब जलती थी, मगर आज सारे गांव में सोलर प्लांट खराब और बेकार पड़े हैं। कोई पूछने वाला नहीं है, ना प्रशासन इस पर कोई ध्यान दे रही है, ना ही सरकार की तरफ से कोई भी पहल की जा रही है। आपको बता दूं कि 2015 से 2020 तक यानी कि पाँच साल के लिए कई सोलर कंपनियों को इन गांव में सोलर प्लांट लगाने का काम सौंपा गया था, जिसमें से कुछ कंपनियों के नाम है Jackson solar, Abhishek solar, Sun infra, Kamla instrument, Savitra industries. इन सभी के द्वारा नक्सल प्रभावित इलाकों में सोलर प्लांट लगाए गए। पाँच साल तक इन कंपनियों को काम सौंपा गया था, जिसमें कई कंपनियों ने तो सिर्फ खाना पूर्ति करते हुए सरकार से सारे पैसे लेकर कुछ चंद दिन ही गांव में बल्ब जला दिए, फिर वहां से वो भाग गए और पूरा सोलर प्लांट जो है जर्जर स्थिति में तब्दील हो गया है। करोड़ों रुपये की सरकारी योजना धरातल पर भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है। एक सोलर प्लांट को लगाने के लिए लाखों रुपये खर्च होते हैं। बड़े-बड़े सोलर प्लेट, उसकी सारी जो है ढेर सारी बैटरियां की अगर हम कॉस्ट देखें तो लाखों रुपये पड़ती है। यह सरकारी योजना थी, मगर आज पूरा प्लांट जर्जर हो चुका है और लोग अंधेरे में जी रहे हैं। गोबरू में साठ परिवार, अंबैया में एक सौ तीस परिवार, लोहाबेड़ा में एक सौ पच्चीस, लोहा सोकड़ा में साठ परिवार और ऐसे सैकड़ों गांव आज भी अंधेरे में रहने को मजबूर हैं। जब नक्सली थे तब बल्ब जलती थी, जब उनका प्रभाव कम हुआ फिर क्यों इन समस्याओं को दूर नहीं किया जा रहा है? क्यों आदिवासियों के परिवार को बल्ब की रोशनी नसीब नहीं हो रही है? आपको मैं एक गांव के सोलर प्लांट को दिखा रहा हूं, देखिए किस तरीके से जर्जर हालत में पड़े हुए हैं। बैटरी स्टोर रूम को देखिए, सारे बैटरीज बेकार हो चुके हैं, पूरा प्लांट ही खराब हो चुका है। सबसे बड़ा सवाल है कि एक तरफ सरकार नक्सलियों के खात्मे की बात करती है, दूसरी तरफ नक्सल प्रभावित इलाकों में वो मूलभूत सुविधाएं ग्रामीणों को देती ही नहीं है, जिससे उनका जीवन अच्छा हो सके। अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, ये सारी चीजों से कोसों दूर रहने को जो है मजबूर है इन इलाकों के आदिवासी।
आप खुद सोचिए, इन घने जंगलों में ग्रामीणों की रात अंधेरे में कैसे गुजरती होगी, कैसे स्कूली बच्चे रात में पढ़ते होंगे, कैसे इन इलाकों के बच्चों को अच्छी शिक्षा स्वास्थ्य मिलेगी, कब सरकार की आंखें इन मुद्दों पर खुलेगी। नक्सलियों के संगठन में इस इलाके के नाबालिग बच्चे से लेकर हर उम्र के युवक युवती शामिल हुए। उनके पास मजबूरी थी, उनके पास रोजगार नहीं था और न ही कोई उस तरह का कोई साधन था। चंद पैसे के लिए अपने परिवार को चलाने के लिए जंगलों की लकड़ियों को बेचकर जीवन गुजारना पड़ता है। कई किलोमीटर अपने साइकिल में लकड़ियों को ढोकर इस तरह से जो है चाईबासा पहुंचाया जाता है। लकड़ी बेचने के अलावा इनके पास कोई अन्य रोजगार का साधन नहीं है। तो आप ही बताइए, ऐसे हालात में यहाँ के युवा क्या करेंगे? यही वजह रही कि टोंटो गोइलकेरा सोनुआ थाना क्षेत्र के सैकड़ों गांव के युवक माओवादियों के लिए काम करने लगे। कोई राशन पहुंचाने में लग गया, कोई उनको सूचना देने में लग गया, कोई लोग जो है नक्सली संगठन में जुड़कर मिलिशिया सदस्य बन गए। आपको जानकर हैरानी होगी कि सुरक्षा बलों के मूवमेंट की पल पल की जानकारियां उन गांव के छोटे उम्र के बच्चे दिया करते थे। वे जंगलों में गाय बैल चराने के साथ साथ मिलिशिया सदस्य के तौर पर काम किया करते थे। जिन बच्चों के हाथों में पेन कॉपी होनी चाहिए वे नक्सलियों के लिए काम करते थे। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? इन इलाकों के सैकड़ों युवा आज भी झारखंड से पलायन कर अन्य राज्यों में जाने को मजबूर हैं। कारण बस इतना है कि यहाँ जंगलों से लकड़ी बेचने के अलावा कोई भी रोजगार का साधन नहीं है। अगर सरकार नक्सल प्रभावित इलाकों के युवा युवती के लिए रोजगार उपलब्ध करवा देती, वैकेंसी अगर देती, तो नक्सलवाद की समस्या आधी तो वहीं पर खत्म हो जाती। ये खून खराबा जो है आज नहीं देखना पड़ता। आज शहरों में रहने वाले लोगों की आधे घंटे भी बिजली कट जाए तो काफ़ी हो हल्ला होने लगते हैं, मगर जिन जिन गांव में सरकार की लापरवाही से कई सालों से लोग जो है बल्ब की रोशनी नहीं देख पा रहे हैं, उनका क्या हाल होता होगा आप सोच सकते हैं। कोई इस पर विचार क्यों नहीं करता? आज आदिवासी दिवस मनाया जाएगा, आदिवासियों की खूब चर्चा होगी, नाम बटोरे जाएंगे, बड़े बड़े होर्डिंग लगेगी, नाच गान होंगे, करोड़ों रुपए का मंच तैयार किया जाएगा। लेकिन क्या पूरे राज्य में आदिवासियों का जीवन में खुशियों की लहर है? ये आपको जो है गांव में जाकर देखना होगा तो आपको सच्चाई मालूम चल जाएगी। और आप गांव में जाएंगे तो असली हकीकत से जो है वाकिफ होंगे और आपको जो है उन्हें उनकी स्थिति देखकर आपके आंखों से आंसू निकल जाएंगे। ऐसी स्थिति में जी रहे हैं यहाँ के आदिवासी। और नक्सलियों के तरफ से आदिवासी दिवस को लेकर एक प्रेस नोट भी जारी की गई है, उसे भी मैं जल्द आपके समक्ष पेश करूंगा। लेकिन आपको ये रिपोर्ट कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट नक्सल प्रभावित इलाकों से पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। देखते रहें News Aapka. धन्यवाद।